Hello everyone, welcome to TestQuiz. TestQuiz में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम देखने वाले हैं एक बिल्कुल नया टॉपिक जो कि है साधारण ब्याज या फिर हम कहें सिंपल इंटरेस्ट। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ठीक है, इसके इससे आपको हमेशा क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे ही, तो हम इस जो चैप्टर है उसको बहुत अच्छे से समझने वाले हैं कि क्या होता है साधारण ब्याज। ठीक है, तो साधारण ब्याज स्टार्ट करने से पहले हम उसके कुछ टर्मिनोलॉजी को देखते हैं कि उसमें कौन-कौन से चीज़ें होती हैं जो हमें समझनी चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करूँगी मूलधन की। मूलधन जिसे आप क्या कह सकते हैं, प्रिंसिपल वैल्यू या फिर जिसे हम पी से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, तो प्रिंसिपल वैल्यू या फिर जिसे हम पी से डिनोट करते हैं, ये आप देख सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे मूलधन की या फिर प्रिंसिपल वैल्यू जिसे हम पी से भी डिनोट करते हैं। तो ये जो वैल्यू होती है प्रिंसिपल वैल्यू या फिर मूलधन, ये ऐसा धन होता है या तो आप किसी को ब्याज पे दिए होते हैं, ठीक है, या तो किसी को उस धन से आप उसके उधार लिए रहते हैं। ठीक है, तो ये वो अमाउंट है जो आप किसी को ऋण पे देंगे या फिर किसी से ऋण पे ले रहे हैं। ठीक है, तो ये बात हुई आपकी मूलधन की। दूसरा होता है दर, जिसे हम रेट भी कहते हैं और इसको हम आर से दर्शाते हैं। दर का मतलब ये है कि उतने रेट से, ठीक है, उस दर से आपको, आप किसी को इंटरेस्ट दे रहे हैं, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट होती है, अगर आप किसी को दस प्रतिशत की दर से दे रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या होगा, उसका दर कहलाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कितने दर से आप उसको, किस दर से आप उधार दे रहे हैं, ये उसका दर बताएगा। फिर बात होता है समय की। समय को हम टी से डिनोट करते हैं। तो किसी भी राशि को आप कितने समय के लिए दे रहे हैं, तो ये आपका टी कहलाएगा। उसके बाद आएगा आपका ब्याज, जिसे हम सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं, जो आपको इन सब के मिक्स्ड फॉर्मूले से मिलने वाला है। तो चलिए देखते हैं इसका फॉर्मूला क्या है। P into R into T by hundred, ब्याज गुणित दर गुणित समय बटे सौ। ठीक है, अगर आपको दर निकालना है तो क्या करेंगे, ये जो सिंपल इंटरेस्ट है इंटू ये हंड्रेड इधर ट्रांसफर हो जाएगा, आर आप निकाल रहे हो तो ये पी इंटू टी हो जाएगा। क्लियर। और वहीं अगर आपको टाइम निकालना है तो यही ब्याज, ठीक है, हंड्रेड को इधर ट्रांसफर कर दो और ये पी इंटू आर. इसी तरह से अगर आपको प्रिंसिपल वैल्यू भी निकालनी है तो आप सिंपल इंटरेस्ट इंटू हंड्रेड, ठीक है, इंटू क्या करोगे, आर इंटू टी कर दोगे।
तो इस तरह से ये फॉर्मूला यूज करके आपको दर निकालने बोले, चाहे समय निकालने बोले, चाहे वो उस मूलधन या फिर प्रिंसिपल वैल्यू को निकालने बोले, आप ये सब चीज़ों को बहुत ही इजीली निकाल सकते हो। इसके अलावा एक टॉपिक और एक टाइप इसमें बोला जाता है कि यदि कोई धनराशि टी वर्ष में साधारण ब्याज की दर से, ठीक है, कोई धनराशि टी वर्ष में साधारण ब्याज की दर से, ठीक है, एक निश्चित एक निश्चित समय में, ठीक है, उससे क्या हो जाता है, एन गुना हो जाता है, ठीक है, तो उसके समय की गणना करनी होती है। तो उसके लिए आप क्या फॉर्मूला या करेंगे, N minus one into hundred upon R, ठीक है। और अगर यहीं पे आपको ये आर एन गुना हो जाता है जब भी क्वेश्चन मिलेगा तो N minus one into hundred upon R ऐसा करेंगे। और अगर दर निकालने बोलता कितना, कौन से कितने प्रतिशत के दर पर रहेगा, तो आप क्या करोगे, N minus one into hundred upon ये क्या हो जाएगा, टी। तो इस तरह से इतने फॉर्मूले आपको अपने ध्यान में रखने हैं, फिर आपसे सारे क्वेश्चंस बहुत ही इजीली आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये जो टाइप है ये आपका क्वेश्चन आएगा तो क्लियर हो जाएगा, और इन टाइप्स पे हम आज की क्लास में क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग ये सारे फॉर्मूले को नोट डाउन कर लीजिए, ये आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है। तो अब हम बात करते हैं, सबसे पहले हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन आप पढ़िए, रवि चार सौ रुपये में छः प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के अंत में कितना ब्याज होगा। तो इस क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि ब्याज निकालने को, ठीक है। तो निकालते हैं ब्याज। सबसे पहले आप जो जो दिया रहता है वो लिख लीजिएगा, ठीक है। हालांकि आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्ट आपको टिक लगाना है एमसीक्यू में, ठीक है, तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों को जो जो गिवन है वो लिख के दिखाऊंगी। तो जो मूलधन है वो चार सौ रुपये है, जो दर की राशि है वो छः प्रतिशत है, और जो समय है दो वर्ष के लिए दिया हुआ है उसने ब्याज पे, ठीक है। तो हमें फॉर्मूला पता है सिंपल इंटरेस्ट का क्या होता है, P into R into T by hundred, ठीक है। तो बहुत इजी है, सबकी वैल्यू रख दो, चार सौ into six into two by hundred, ये दोनों ज़ीरो तो कैंसिल हो गए, छः दूनी बारह और बारह चौक अड़तालीस, ठीक है तो अड़तालीस रुपए का ब्याज यहाँ पर उसको मिल जाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारह सौ रुपए का ब्याज पाँच जनवरी उन्नीस सौ बयानवे से तीस मई उन्नीस सौ बयानवे तक तीन प्रतिशत की वार्षिक दर से कितना ब्याज होगा? ठीक है तो क्या करोगे? इसमें भी क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे? आपको बोला जा रहा है कि ब्याज ही निकालने को बोला जा रहा है। सेम फॉर्मूला यूज करोगे। पी की वैल्यू कितनी है? बारह सौ रुपए, ठीक है। आर कितना है? तीन परसेंट। लेकिन टी की वैल्यू, टी की वैल्यू क्या आप यहाँ पर कितना लोगे? समय आपको दिया हुआ है तो आपको पाँच जनवरी से तीस मई तक का जो समय है उसको काउंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो पाँच जनवरी से तीस जनवरी तक का आपका कितना हो गया, आप उसको काउंट कर लेंगे। पाँच जनवरी से तीस जनवरी का जो समय है उसको, फिर फरवरी, मार्च और फिर मई, इस तरह से टोटल कितना हुआ, एक सौ छियालीस दिन आएगा, ठीक है। एक सौ छियालीस दिन आ रहा है तो आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते, आपको इसको 365 से डिवाइड करना पड़ेगा। क्यों 365 से डिवाइड करना पड़ेगा? क्योंकि ये वार्षिक दर है, ठीक है। वार्षिक दर है तो एक वर्ष में कितना दिन है या कितना माह है उसके हिसाब से ही लेंगे हम लोग। तो 365 का सिर्फ 146 डे का ही उसको क्या मिलेगा, दर पे ब्याज मिलने वाला है, ठीक है। तो आप इसको लगाइए आप लोग फॉर्मूला, बारह सौ into three into one forty six, ये hundred into three hundred sixty five, ठीक है। अब क्या करोगे, ये ज़ीरो से ये दोनों ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे और फिर अगर आप देखोगे कि जो 146 है, ठीक है, और ये 365 है, इसको सॉल्व करने पर फिर आपका आंसर आएगा 14.40 रुपीज़, ठीक है। चलिए, क्या आप लोग को बेसिक इसमें समझना था कि ये जो समय वाला ऐसा देता है ना, तो आपको उतने दिन काउंट कर लेना है कि कितने दिन का है, तो और उसको 365 डे से आप डिवाइड कर दोगे, ठीक है। चलिए next question, question number third क्या बोल रहा है, मोहन तीन सौ रुपए कर्ज को दो वर्ष के लिए सोहन को देता है और ब्याज बहत्तर रुपए चाहता है, तो ब्याज की दर आपको निकालनी है, बहुत इजी है। तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, तीन सौ रुपए, ठीक है, तो पी का वैल्यू क्या है, तीन सौ दो वर्ष के लिए समय क्या हो गया? दो वर्ष। और क्या बोल रहा है? ब्याज। सिंपल इंटरेस्ट जो है वो कितना? बहत्तर रुपए वो चाहता है, तो उसकी दर क्या होनी चाहिए, कि, किस रेट पे उसको देना चाहिए, किस दर पे उसको देना चाहिए कि उसको उतना ब्याज मिल पाए। तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी? ये simple interest seventy two into hundred upon P into T, तीन सौ इंटू दो, दोनों ज़ीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, ये छः हो जाएगा। चलो इसको कैंसिल कर लेते हैं, तीन दूनी छः, एक, तीन चौक बारह, और ये बारह बार में, तो बारह प्रतिशत की दर से अगर वो उस राशि को देता है, ठीक है, तो उसको कितना बहत्तर रुपये ब्याज जो है मिल जाएगा। बहुत इजी है ये सारे क्वेश्चंस। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, कितने समय में चार सौ रुपये आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार सौ छियानवे रुपये हो जाएगा। अब इसमें क्या पूछ दिया, पिछले क्वेश्चन में दर पूछा था, अब इसमें समय पूछ रहा है। आप लोग ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बहुत इजी है ये, बस फॉर्मूले पे लगाना है। P is equals to four hundred, दर क्या है? आठ प्रतिशत। अब यहाँ पे जो चार सौ छियानवे रुपये है, क्या ये ब्याज है? क्या ये ब्याज है? नहीं, ये ब्याज नहीं है, ये है मिश्र धन। मिश्र धन वो अमाउंट होता है जो मूलधन के साथ जब ब्याज जुड़ जाता है तब हमें प्राप्त होता है। तो मिश्र धन का फॉर्मूला होता है मूलधन धन ब्याज, ठीक है। तो हो जाएगा ऐसा अगर बोलता है तो वहीं से आपको समझ जाना है कि ये आपके मिश्र धन की वैल्यू को बता रहा है, ठीक है। तो मिश्र धन बराबर क्या हो गया, मूलधन धन ब्याज। तो अगर आपको ब्याज निकालना है तो मिश्र धन कितना दिया हुआ है, चार सौ छियानवे, ये मूलधन इधर आकर माइनस हो जाएगा चार सौ, तो क्या आपका ब्याज निकल जाएगा? हाँ, तो नाइन्टी सिक्स रुपीज ये इसका क्या हो जाएगा, ब्याज, ठीक है। तो हमें ब्याज व्याज सब पता चल गया। अब हम समय निकालते हैं, तो नाइन्टी सिक्स इंटू हंड्रेड बटे चार सौ इंटू आठ, ठीक है, फॉर्मूले से। अब ये आठ चौक बत्तीस और ये तीन बार में, तो टी is equals to तीन वर्ष। क्लियर, इजी है।
ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सॉल्यूशन नंबर फाइव। क्या है ये क्वेश्चन? यदि किसी धन पर चार प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का ब्याज दो सौ दस रुपये है तो वो धन कितना था? हमने सब निकाल लिया, दर निकाल लिया, समय निकाल लिया, अब बस मूलधन निकालने की बात है तो ये भी निकाल लेते हैं। आर कितना दिया है? फोर परसेंट। समय टी कितना दिया है? तीन वर्ष। ठीक है, ब्याज आपका जो सिंपल इंटरेस्ट होता है वो कितना है? दो सौ दस रुपये। आपको पी की वैल्यू निकालनी है तो पी बराबर क्या हो जाएगा? सिंपल इंटरेस्ट ब्याज गुणित सौ बटे फोर इंटू थ्री, यही होगा। तो क्या करोगे इसमें? सॉल्व करो इसको, टू टू ज़ा फोर ट्वेंटी फाइव टाइम्स में हो जाएगा। ठीक है, और ये तीन से तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, और पच्चीस सत्ते कितना होता है? पच्चीस सत्ते कितना होता है? वन सेवेंटी फाइव, तो सत्रह सौ पचास रुपये ये हो जाएगा इसकी मूलधन की वैल्यू। ठीक है, तो इस तरह से आज की क्लास में हमने देखा कि साधारण ब्याज क्या है, उसकी जो टॉपिक्स एंड टर्म्स है क्या क्या है। ठीक है, आज तो हमने बहुत ही बेसिक्स और बहुत ही इजी क्वेश्चंस किए हैं। नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे इसके कुछ और वैरायटी और, और कितने डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस इससे आपको देखने को मिलते हैं। I hope ये क्लास आप लोगों को पसंद आई। मिलते हैं अगले क्लास में एक नए नए वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, thank you.